ओम नारायण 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 नारायण। सभी मित्रों को राम राम। दोस्तों, आपने अभी तक मेरा Samrat Prithviraj Film का Review तो देख ही लिया होगा। काफ़ी सारी बातें हमने ऑलरेडी Review में की हुई है, पर कल से मैंने इस फिल्म के बारे में काफ़ी विचार किया और मुझे लगा कि और भी कई सारी ऐसी महत्वपूर्ण बातें हैं जिन्हें आप सब मित्रों के साथ में शेयर करना आवश्यक है। तो ये Video बहुत बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है। मैं आप सभी मित्रों से प्रार्थना करता हूँ कि प्लीज़ इस Video को आप आखिर तक पूरा ज़रूर देखना। सबसे पहले Video को Like और Share कर दीजिए। देखिए, मैंने जितना इस फिल्म को देखा, समझा, मेरी अल्पमति के अनुसार, मेरे अनुसार इस फिल्म ने कुछ ऐसे अक्षम्य अपराध किए हैं जिनके लिए मैं तो कम से कम इस फिल्म को माफ़ नहीं कर पाऊँगा। वैसे ये मेरा अपना व्यक्तिगत मत है, ज़रूरी नहीं कि आप मुझसे एग्री हो और मैं कोई किसी पर आरोप नहीं लगा रहा, पर मैंने जो इस फिल्म को देखकर अनुभव किया वो बस मैं आप सभी मित्रों के साथ में शेयर करने वाला हूँ। मैंने सात पॉइंट्स Problems निकाल कर रखे हैं जो मेरे अनुसार इस फिल्म की सबसे बड़ी गलतियाँ हैं। सात, इसमें से जो आखिरी पॉइंट है वो बहुत महत्वपूर्ण है। Video आप आखिर तक प्लीज़ पूरा ज़रूर देखना। अब हम उन सात Problems की तरफ आगे बढ़े उससे पहले एक छोटी सी कहानी मैं आप सब मित्रों को बताना चाहता हूँ। देखिए, एक मतलब काल्पनिक कहानी है। एक गांव था, काफ़ी सुखी संपन्न खुशहाल ऐसा गांव, दूध घी की नदियां बहती थी, सोने का धुआं हर घर से निकलता था, ऐसा एक संपन्न खुशहाल गांव था। अचानक से कुछ क्रूर आक्रांता एक दिन उस गांव पर आक्रमण कर देते हैं। वहाँ की जितने भी प्रार्थना स्थल होते हैं उस गांव, उस गांव के लोगों के, उनकी सब, उस गांव के लोगों की सभ्यता से जुड़ी हुई जितने भी कुछ प्रतीक होते हैं उन सबको वो उनका विध्वंस करते जाते हैं, उनकी प्रार्थना स्थलों को तोड़ देते हैं, वहाँ की शिक्षा व्यवस्था को नष्ट कर देते हैं, वहाँ की बहन बेटियों पर वो अनगिनत अत्याचार करते हैं। उस गांव के कई सारे ऐसे वीर वीरांगनाएं थी जिन्होंने उन आक्रांताओं के विरुद्ध युद्ध किया, अपनी सभ्यता, अपनी रक, अपनी संस्कृति, अपनी पहचान की रक्षा के लिए, और अंततः उस गांव के लोगों की विजय होती है। पर कुछ वर्षों के बाद में उस गांव के कुछ लोगों को सेक्युलरिज्म का, तथाकथित सूडो सेक्युलरिज्म का कीड़ा काट जाता है। और फिर ऐसे ही उन तथाकथित सेक्युलर्स में से एक व्यक्ति उस गांव का आगे आता है और कहता है कि भाई मुझे फिल्म बनानी है हमारे इतिहास पर, जिन लोगों ने बलिदान दिया है उन पर। तो गांव के लोग बहुत प्रसन्न हो जाते हैं कि यार वाह वाह वाह, बहुत बढ़िया है, तुम हमारे गौरवशाली इतिहास पर जिन लोगों ने अपने गांव की, अपनी सभ्यता की रक्षा के लिए बलिदान दिया उन पर तुम फिल्म बना रहे हो। वो, वो, वो व्यक्ति फिल्म बनाता है, पर फिल्म देखने के बाद गांव के लोगों को बड़ा आश्चर्य होता है, क्योंकि फिल्म में ऐसा दिखाया जाता है कि भाई वो जो क्रूर आक्रांता थे ना, उनकी कोई इच्छा नहीं थी इस गांव पर आक्रमण करने की। ये तो इस गांव के ही कुछ लोग थे जिन्होंने उन क्रूर आक्रांताओं को आमंत्रण दिया था कि भाई आओ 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 हम पर अत्याचार करो, आओ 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 हम पर आक्रमण करो, आओ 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 हमारी बहन बेटियों पर अत्याचार करो, आओ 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 हमारी सभ्यता को, संस्कृति को, प्रार्थना स्थलों को सबको नष्ट कर दो। उन विदेशी आक्रांताओं की कोई इच्छा नहीं थी यहाँ पर आक्रमण करने की। और जिन गांव के लोगों ने बलिदान दिया है ना, उन्होंने कोई अपनी सभ्यता, संस्कृति और पहचान की रक्षा के लिए बलिदान नहीं दिया था। वो तो क्रूर आक्रांता बस ये चाहते थे कि भाई हमारे सामने सर झुका लो। उनका कोई ऐसा उद्देश्य नहीं था यहाँ की सभ्यता, संस्कृति वगैरह को नष्ट करना। ये तो बस कुछ पॉलिटिकल रीजंस थे, इसी गांव के कुछ लोगों ने आमंत्रण दिया था और वो क्रूर आक्रांता तो बस सर झुकवाना चाह रहे थे, बस इससे ज़्यादा उनका कोई ऐसा उद्देश्य नहीं था, ऐसा उस फिल्म में दिखाया जाता है। अब आप मुझे बताइए, क्या वो फिल्म उस गांव के लोगों के बलिदान को एक ट्रिब्यूट या उन गांव के लोगों के बलिदान का क्या वो फिल्म सम्मान करती है? आप मुझे नीचे कमेंट में बताइए। मेरे अनुसार तो आ, उन, उस गांव के जिन लोगों ने बलिदान दिया था उनके बलिदान का सम्मान तो नहीं, पर अपमान अवश्य वो फिल्म करती है, मेरी जितनी अल्पमति है उसके अनुसार। दोस्तों, सात पॉइंट्स मैं आपको बताऊं उससे पहले जल्दी जल्दी मैं कुछ मित्रों के Comments आपको पढ़कर बताना चाहता हूं। The level of hate and propaganda on our own Bharat kings by seculars it's definitely a problem. हमारे अपने ही भारत के राजाओं के विरुद्ध जो घृणा और प्रोपेगेंडा सेक्युलर्स के अंदर है वो बहुत अवश्य एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। Telling our own history is termed as so called Hindutva propaganda. अपने ही इतिहास को बताना आजकल उसे हिंदुत्व प्रोपेगेंडा कहा जाता है। <clears throat> ट्वेल्थ सेंचुरी में कौन सा हिंदुत्व ग्रुप था वहां पर? हमारे अपने ही चौहान डायनेस्टी के जो इतिहासकार हैं उन्होंने गोरी और उसकी जो क्रूर सेना थी वो किस प्रकार से जंगली थे इसके बारे में ऑलरेडी लिखा हुआ है। आ, कई सारे ऐतिहासिक तथ्य इसके बारे में हैं और उन आक्रांताओं के खुद के दरबारी इतिहासकारों ने भी इसके बारे में बात की हुई है। मुझे नहीं लगता कि भारत के किसी भी डायरेक्टर में ये क्षमता है कि वो एक परसेंट भी उन आक्रांताओं ने जो किया वो कभी दिखा पाए। मैं Prithviraj की टीम को ब्लेम नहीं करता। The hate on our own history is so real. I feel director is genuine but he can not show the whole truth. That's how powerful the system is. अपने खुद के इतिहास के प्रति, सभ्यता के प्रति इतनी घृणा ऑलरेडी भरी जा चुकी है कि Prithviraj की टीम को केवल दोष देकर भी कोई फायदा नहीं है, क्योंकि ऐसी मानसिकता बना दी गई है ऑलरेडी। मुझे बहुत प्रसन्नता है कि तुमने गजनवी के बारे में बात की। सन 1001 से 1027 तक उसने कई बार भारत पर आक्रमण किया, लूटा। इवन गोरी ने भी ग्यारह सौ पचहत्तर में भारत को लूटा था। He looted Multan and presented a lot of Indian Ramanis to Bakhtiyar Kaki. He tried to invade Rajasthan but Raja Bhim Dev too didn't allow him to do that. I wish they have included these incidents, but after knowing your precious review I am sure that they haven't included any of this. ये फिल्म Samrat Prithviraj चौहान जी से ज़्यादा वुमन एम्पावरमेंट पर ज़्यादा लग रही थी। मोहम्मद गोरी को देखकर तो कोई अंदर कुछ डर फील ही नहीं हुआ। आ, और उन आक्रांताओं के द्वारा यहाँ पर जो महिलाओं पर अत्याचार किए गए थे उसके बारे में भी फिल्म में कुछ नहीं बताया गया।
Akshay Kumar's physiques and voice doesn't suit properly as a great king. Manushi looks very skinny and not perfectly fit for queen. Need some more time for Prithviraj's character building from his childhood. An average film and again proves Bollywood can't make a legendary historical movie like Bahubali. S S Rajamouli is, is unmatchable. देख के लगा ही नहीं कि ये कोई धर्म युद्ध था, ऐसा लग रहा था जैसे ये बस कुछ लोगों के अहंकारों की लड़ाई है। It's just a battle of egos. सम्राट अपने मिट्टी के लिए लड़ रहे थे, पर उस मिट्टी के लिए लड़ना क्यों आवश्यक है ये तो उन्होंने दिखाया नहीं। तब तो फील होता कुछ इम्पैक्ट अगर ऐसा दिखाते तो। अगर वे फिल्म की शुरुआत में किस प्रकार से मंदिरों को नष्ट किया गया था, किस प्रकार से महिलाओं पर अत्याचार हुए थे, ये अगर वे दिखाते तब वो कुछ प्रभाव फिल्म का हम पर होता। और अगर इस प्रकार से वे दिखाते तब हमें पता चलता कि अपनी मातृभूमि की, अपने धर्म की रक्षा करना क्यों आवश्यक है। एक और कमेंट में बस आपको पढ़कर बताता हूँ। मोहम्मद गोरी ने इस्लाम का प्रसार करने और गज़वा हिंद के उद्देश्य से भारत पर आक्रमण किया था, लेकिन फिल्म में तो दिखाया गया है कि एक रखेल के लिए Prithviraj चौहान ने गोरी से दुश्मनी मोल लेकर पूरा हिंदू साम्राज्य दांव पर लगा दिया था। ग्यारह सौ इक्यानवे के तराइन युद्ध, तराइन के युद्ध में हार कर गोरी ने हर बार की तरह गिड़गिड़ाकर माफी मांगी थी, लेकिन इसमें तो गोरी का भी द्विवेदी जी ने ग्लोरिफिकेशन किया है। ऐसे दिखाया गया है जैसे गोरी स्वयं मरने के लिए तैयार है। मैं इस फिल्म को तो थ्री आउट ऑफ टेन ही स्टार्स दे सकता हूँ। तो ये कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण ऐसे पॉइंट्स हैं जो काफ़ी सारे मित्रों ने कल के video के कमेंट सेक्शन में रखे हैं। तो अभी हम आते हैं उन छः पॉइंट्स की तरफ जिसके बारे में मैंने video की शुरुआत में बताया था। सबसे पहला मुद्दा तो यही है कि फिल्म में उस समय की जो राजनीतिक परिस्थिति थी, किस प्रकार से लगातार विदेशी आक्रांता आक्रमण करते जा रहे थे पिछले डेढ़ सौ दो सौ वर्षों से, इसके बारे में फिल्म में कोई उल्लेख ही नहीं था। अब एक आप एक ऐतिहासिक फिल्म बना रहे हैं तो ये दिखाना सबसे ज़्यादा आवश्यक था ना, पर फिल्म का फिल्म का तो पूरा का पूरा फोकस लव Story पर था और उन सब ऐतिहासिक घटनाओं को दिखाने के लिए कोई समय भी नहीं लगता। मुश्किल से दो मिनट में उसका वर्णन किया जा सकता था, उस समय की राजनीतिक परिस्थिति या कैसे विदेशी आक्रांताओं के आक्रमण होते जा रहे हैं। दो मिनट में केवल दो पात्रों के बीच में कुछ संवाद दिखा सकते थे, पर फिल्म में तो काका कर्ण और चंदबरदाई इनके बीच में बिना मतलब के बहुत ही बचकाने से विचित्र से ऐसे क्या मजा किया भी मुझे वो मुझे तो कम से कम मजा किया या फनी नहीं लगे वो, पर ज़बरदस्ती के ऐसे सीन्स डाले गए हैं। आपका फोकस किस तरफ है, ऐतिहासिक जो तथ्य है उनकी उनको दिखाने की तरफ या बिना मतलब कैसे सीन्स डालने की तरफ। और चलो वो भी आपने डाला, उससे भी प्रॉब्लम नहीं है, पर भाई एक दो मिनट का कोई एक संवाद रख देते दो कैरेक्टर्स के बीच में, थोड़ी सी राजनीतिक परिस्थिति उस समय की बता देते कि गौरी ने कितनी बार उससे पहले आक्रमण ऑलरेडी किया हुआ था, गजनवी ने कितनी बार आक्रमण किया था, कैसे सैकड़ों मंदिर तोड़े थे जिनमें एक सोमनाथ मंदिर भी था। हाँ, सोमनाथ मंदिर को तोड़े जाने का उल्लेख फिल्म में है, आ, ये बताया गया है कि किस प्रकार से सोमनाथ मंदिर को तोड़कर, शिवलिंग को तोड़कर उसके जो टुकड़े थे उनको सीढ़ियों के नीचे डाला गया था ताकि उन पर आते जाते पाँव डाले जा, पाँव के नीचे वो शिवलिंग आ सके। इसका उल्लेख फिल्म में है, पर उस समय कितने लगातार ये आक्रमण होते जा रहे थे हमारे देश पर, संस्कृति पर, कितने सारे सैकड़ों मंदिरों को तोड़ा गया था, कितने महिलाओं पर अत्याचार हो रहे थे, यहाँ की महिलाओं को कैसे अफगानिस्तान में सेक्स स्लेव बनाकर बेचा जा रहा था, इसके बारे में भी मैंने तो जितना पढ़ा हुआ है तो इसका वर्णन भी फिल्म में किया जा सकता था किस किस प्रकार से महिलाओं पर अत्याचार होते जा रहे थे। पर ये सब छोड़ करके पूरा फोकस था लव स्टोरी पर। जैसा कि बॉलीवुड का होता है, वो चाहे कुछ भी बना ले, उनका एक पैटर्न फिक्स होता है कि बच्चे हैं वो परिवार के विरुद्ध बगावत कर रहे हैं, सो कॉल्ड उनको फ्रीडम या परिवार के बंधनों को तोड़ना है, यही एक फिक्स्ड पैटर्न होता है। वो हिस्टोरिकल फिल्म बनाए, हॉरर फिल्म बनाए, पॉलिटिकल फिल्म बनाए, ये ये बेसिक कुछ बातें होती है जो उनका पता नहीं, ये दिखाए बगैर तो उनकी कहानी या फिल्म पूरी नहीं होती। इसके बाद में दूसरा कारण है, विदेशी आक्रांताओं की कोई इच्छा ही नहीं थी, हमने उन्हें बुलाया था। <laughs> ये एक बात फिल्म में मुझे देखते समय लगा। आ, दो बार गोरी ने भारत पर आक्रमण किया है, ऐसा फिल्म में दिखाया गया है। पहली बार तो जो वर्ड फिल्म में यूज़ किया है रखेल, उस महिला के लिए Samrat Prithviraj चौहान जी पूरे के पूरे हमारे भारत की एकता, अखंडता, इस संस्कृति को दाव पर लगा देते हैं, उस एक बस एक महिला के लिए जिसके लिए रखेल वर्ड फिल्म में यूज़ किया है, जो कहीं से भी कन्विंसिंग फिल्म में नहीं लग रहा था। और दूसरी बार ये दिखाया है कि गोरी ने खुद होकर कोई आक्रमण नहीं किया था, यहाँ से जयचंद ने उसको बुलावा भेजा था, फिर इस कारण से वो यहाँ भारत पर उसने आक्रमण किया। भाई गोरी ऑलरेडी उससे पहले कई बार भारत पर आक्रमण कर चुका था। पिछले ही महीने नायिका देवी फिल्म रिलीज हुई है। सोलंकी राजवंश ने ऑलरेडी मोहम्मद गोरी को हराया हुआ था उससे पहले, जिस युद्ध का नेतृत्व महारानी नायिका देवी जी ने किया था। पिछले महीने वो फिल्म रिलीज हुई है और महारानी नायिका देवी जी और सोलंकी राजवंश ने मोहम्मद गोरी की लाखों की सेना को गाजर मूली की तरह काटा था। और उसके बाद तेरह वर्षों तक मोहम्मद गोरी की हिम्मत नहीं हुई भारत की तरफ मुड़कर देखने की। और उससे पहले भी कई बार मोहम्मद गोरी ने भारत पर आक्रमण किया हुआ था, तो कोई उसकी इच्छा नहीं थी भाई, हमने ज़बरदस्ती उसको बस एक महिला जिसके लिए रखेल वर्ड यूज़ किया है उसके लिए बस हमने भारत को दाव पर लगा दिया था, या हमारे यहाँ के लोगों ने उसको आक्रमण दिया था, उसकी तो खुद की कोई इच्छा थी नहीं। ये जो फिल्म में जैसा दिखाने का प्रयास किया है कि जैसे ये कोई बस एक पॉलिटिकल कॉन्फ्लिक्ट था, हाँ, ये ये सबसे ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक था। उन विदेशी आक्रांताओं का एकमात्र उद्देश्य था इस देश की सभ्यता और संस्कृति को नष्ट करना। बुतपरस्तों के विरुद्ध उनके मन में जो घृणा थी, मूर्ति पूजकों, बुतपरस्त मतलब मूर्ति पूजकों के विरुद्ध उनके मन में जो घृणा थी, उस कारण से ही वे इन मंदिरों को नष्ट करते थे। उनके खुद के दरबारी इतिहासकारों ने इन बातों को बड़े गर्व से लिखा हुआ है कि वो जो बुतपरस्त है, मूर्ति पूजक है, उनके प्रार्थना स्थलों को किस प्रकार से तोड़ा गया है।
पर इसका तो कोई फिल्म में उल्लेख ही नहीं है। इसके बाद तीसरी जो इस फिल्म की सबसे प्रॉब्लमेटिक बात मुझे लगी वो है Akshay Kumar का परफॉर्मेंस। वो ना केवल मजाकिया था पर मेरे अनुसार तो घोर अपमानजनक था। Akshay Kumar के एक्सप्रेशंस अगर हम फिल्म में देखें ना तो पता नहीं मुझे कम से कम वो इंटेंशनली फनी लग रहे थे। क्या वो एक्सप्रेशंस है, वो मूछे और वो पूरा चेहरा कैसे बनाया गया है। और ये केवल किसी एक पर्टिकुलर सीन की बात ही नहीं, पूरे फिल्म में भी अगर हम देखें ना वो मजाकिया था सच में। पहले पानीपत में भी बॉलीवुड ने यही किया अर्जुन कपूर को लेकर, और यहाँ पर फिर से Akshay Kumar. और ऐसा नहीं कि Akshay Kumar अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दे सकते थे, केसरी में हमने देखा हुआ है कि कितने लगन से, कितने पूरा उन्होंने आ, वो फील होता है उनके अंदर की इमोशंस केसरी में, पर यहाँ पर तो वो पूरा मजाकिया उन्होंने कैरेक्टर को बना दिया है। इसके बाद चौथी जो सबसे प्रॉब्लमेटिक बात मुझे इस फिल्म की लगी वो है महिलाओं पर होने वाले जो अत्याचार है वो उन्होंने दिखाई नहीं है। इन विदेशी आक्रांताओं के द्वारा जब वे यहाँ पर आक्रमण करते थे तो मंदिरों को तोड़ने के साथ में वे किस प्रकार से महिलाओं को, बहन बेटियों को उठाकर हरम में लेकर के जाते थे, उन पर अत्याचार करते थे, भोग भोगने की भोगने की वस्तु की तरह उनका जैसे वो यूज़ किया जाता था, उन्हें नरक यातनाएं दी जाती थी, सामूहिक बलात्कार हो या सेक्स स्लेव बनाकर उन्हें बेचना हो, इन सब बातों का तो कोई उल्लेख ही नहीं है। और ये आवश्यक था उल्लेख करना, भले ही आप एक एक मिनट का कुछ सीन डाल देते, कुछ दो कैरेक्टर्स के बीच में थोड़ा सा संवाद डाल देते, उसके माध्यम से केवल ये बता सकते थे ना। और ये आवश्यक इसलिए था क्योंकि फिल्म के अंत में जो जौहर का सीन उन्होंने दिखाया है वो क्यों आवश्यक था, क्यों इस देश की देवियां जौहर करती थी जब कोई राज्य पर वो विदेशी आक्रांता जीत लेते थे तो उसके बाद वहां की महिलाओं पर वे कैसे अत्याचार करते थे, उनके शवों को तक नहीं छोड़ा जाता था। तो ये जो अत्याचार थे वो दिखाना आवश्यक था, तब वो आखिरी जो जौहर का सीन था उसका प्रभाव हम पर होता, तब हम उन वो फील कर पाते कि क्यों वो आवश्यक था, क्यों ऐसा होता था, पर ये तो दिखाया नहीं गया। इसके बाद पांचवी गलती जो मुझे इस फिल्म की लगी वो है अत्यधिक उर्दू का उपयोग। फिल्म की शुरुआत से अगर हम देखें ना तो भाई इतना उर्दू शब्दों का उपयोग किया गया है कि जिसकी कोई सीमा ही नहीं है। मैं आपको कुछ शब्द पढ़कर बताता हूँ। खूबसूरती, अफसाना, इश्क, हकीकत, मुबारक, मोहब्बत, दीवानगी। और जो सॉन्ग्स भी है वो भी मतलब पहली दफ़ा जो मिली है, या ये शाम है बावरी सी, हद कर दे पिया, ये जो सॉन्ग्स वगैरह जिस प्रकार से लिखे गए हैं वो कहीं से भी आज से एक हज़ार वर्ष पहले के तो बिल्कुल भी नहीं लगते हैं। भाषा भी आज से एक हज़ार वर्ष पहले की बिल्कुल भी नहीं लगती है। उर्दू को अगर हम देखें तो मुग़लों के आने के बाद <clears throat> ज़्यादातर उर्दू को प्रभाव हम देखते हैं, पर एक हज़ार वर्ष पहले ऐसा कोई प्रभाव होगा दूर दूर तक भी ऐसा मुझे तो नहीं लगता। और अजमेर के लिए अजमेर का पहला नाम अजय मेरू था, जो बाद में अपभ्रंश होकर अजमेर हुआ है। तो एक हज़ार वर्ष पहले मुझे नहीं लगता कि अजमेर कहा जाता होगा, या अगर कुछ मित्रों को पता हो इसके बारे में तो मुझे बताइए, पर फिल्म में तो अजमेरा एक हज़ार वर्ष पहले का समय दिखाया, पर अजमेर वर्ड ही यूज़ किया गया है। और अब हम आते हैं छठे पॉइंट की तरफ, जो मुझे कम से कम इस फिल्म की सबसे ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक बात लगी, और वो है कि गोरी के कैरेक्टर को जो जिसे धूर्त कपटी दिखाया जाना चाहिए था, उसे एक प्रकार से स्वाभिमानी दिखाया है ऐसे लगता है। वो मैंने कमेंट भी पहले पढ़कर बताया देखिए आपको। तो मतलब हम हम सब ने ये पढ़ा हुआ है कि गोरी हर बार हारने के बाद में किस प्रकार से गिड़गिड़ाकर माफ़ी मांगता था, फिर भाग जाता था, फिर से आता था, फिर से वो किस प्रकार से आक्रमण करता था। तो ये जो उसका धूर्त और कपटी स्वभाव है ना, उसे छोड़कर उसे एक प्रकार से स्वाभिमान से मृत्यु मांगने, एक प्रकार से नहीं खुलकर स्वाभिमान से मृत्यु मांगते हुए दिखाया है। पहला जो तराइन का युद्ध फिल्म की शुरुआत में दिखाया है, उसके पीछे का कारण तो एक महिला जिसके लिए रखेल वर्ड यूज़ किया है, उसके लिए भारत को पूरा दाव पर लगा दिया था हमने, Samrat Prithviraj चौहान जी ने ऐसा दिखाया है। और उस युद्ध में हारने के बाद में गोरी माफ़ी मांगना तो दिखाया ही नहीं है, उल्टा उसको बड़ा स्वाभिमानी दिखाया है, स्वाभिमान से मृत्यु मांगने वाला दिखाया कि मार दो मुझे, मार दो मुझे, मार दो मुझे, कई बार वो बोलता है। और फिल्म के अंत में भी उसके उसे कपट से सबको रात को सोते हुए मारते हुए दिखाया है, पर उससे पहले भी जो सीन है वहाँ पर ये दिखाया है, वो बोलता है कि भाई हम लोगों के लिए तो ये बस ज़मीन का टुकड़ा है, पर इन लोगों के लिए ये अपनी मातृभूमि है, और इस कारण से अब हम हम इनको ऐसे तो सामने सामने तो नहीं जीत सकते, तो चलो अभी रात को हम इनको ऐसे ही हमें इन पर सोते समय ही आक्रमण हमला करना होगा। तो ऐसे दिखाया जैसे उसके लिए कोई अब कोई रास्ता ही नहीं बचा था, कोई चारा ही नहीं था, तब उसे डिसीजन लेना पड़ा रात पर सोते समय हमला करने का। पर देखा जाए तो गोरी का जो पात्र जैसा हमने देखा हुआ है वो कपटी और धूर्त और कितने अमानवीय पाशवी ऐसे जानवरों से भी बदतर ऐसे अत्याचार उसने कई बार भारत पर किए हुए हैं, कई बार उसने आक्रमण किया हुआ है, ये कोई एक दो बार की बात भी नहीं है, पर बहुत गलत तरीके से उसे दिखाया है और उसकी क्रूरता को तो कहीं पर भी फिल्म में दिखाया ही नहीं गया। अब सातवीं और सबसे प्रॉब्लमेटिक बात जो मुझे इस फिल्म की लगी वो ये कि मोहम्मद गोरी ने Samrat Prithviraj चौहान जी पर जो अमानवीय अत्याचार किए थे उसके पीछे कारण ये था कि Samrat Prithviraj चौहान जी ने कन्वर्ट होने से, धर्मांतरण करने से मना कर दिया था और इसी कारण से उन पर बार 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 ये अमानवीय अत्याचार किए जा रहे थे। पर फिल्म में इस बात का उल्लेख ही नहीं है, तिल मात्र भी उल्लेख नहीं है। फिल्म में ये दिखाया है कि गोरी तो बस Samrat Prithviraj चौहान जी को अपने सामने सर झुकाने के लिए बोल रहा था और वो सर झुकाने से मना कर रहे थे, इस कारण से बस इतना अत्याचार किया, बस यानी Samrat Prithviraj चौहान जी के बलिदान के पीछे का जो सबसे महत्वपूर्ण और मुख्य कारण था वही फिल्म में नहीं दिखाया गया। तो दोस्तों ये वो छह बातें थी जिन्होंने मुझे अंदर से सच में पीड़ा दी है। मैंने कम से कम डॉक्टर Chandraprakash Dwivedi जी से ये एक्सपेक्ट नहीं किया था। अब ये तो ईश्वर ही जाने कि ये किस कारण से हुआ है, क्या YRF का प्रेशर था या किस कारण से हुआ है, ये ईश्वर ही जाने। पर देखिए विवेक अग्निहोत्री जी ने अभी कुछ दिन पहले आ, कहा था कि एक ओटीटी प्लेटफॉर्म ने, बहुत बड़े ओटीटी प्लेटफॉर्म ने उनके सामने शर्त रखी थी कि हम आपकी फिल्म को हमारे प्लेटफॉर्म पर लेंगे, पर उसके लिए आप को फिल्म में इस्लामिक आतंकवाद ये वर्ड यूज़ नहीं करना होगा, और अगर आपको इस्लामिक आतंकवाद वर्ड यूज़ करना है तो हिंदू आतंकवाद भी आपको वर्ड फिल्म में यूज़ करना होगा। ऐसी शर्त उस बड़े ओटीटी प्लेटफॉर्म ने विवेक अग्निहोत्री जी के सामने रखी थी, पर विवेक अग्निहोत्री जी ने उससे मानने से सीधे मना कर दिया था। तो यहाँ पर क्या कारण था, ये पूरा जिस प्रकार से दिखाया गया है इसके पीछे क्या रीज़न था, क्या किसने कोई ऐसी शर्त रखी थी, ईश्वर ही जाने, पता नहीं। बाकी दोस्तों आपने अगर फिल्म को देखा है तो आपका कैसा अनुभव रहा, या मैंने जो पॉइंट्स छः आपको बताए हैं उसके बारे में आपके विचार क्या है, मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।